दो मित्र और भालू की कहानी दो दोस्त एक घने जंगल से गुजर रहे थे जब उन्होंने देखा कि एक भालू उनकी तरफ आ रहा है तो उनमें से एक शीघ्र ही उचे व्रिक्ष पर चड़ गया और छुप गया परंतु दूसरा दोस्त कुछ समझ नहीं पा रहा था कि क्या करे वह असहाय सा खड़ा रह गया तब उसे अपनी पाठशाला का एक सबक याद आया कि भालू मरे हुए आदमी का शिकार नहीं करते वह बिल्कुल एक मृत व्यक्ती की भाती धर्ती पर सांस रोक कर सीधा लेट गया भालू उसके पास आया और उसे सुंग कर चला गया थोड़ी देर बाद उसका मित्र पेड से उतर कर आया और उससे पूछने लगा मित्रक भालू ने तुम्हारे कान में क्या क्या बोला उसने उत्तर दिया भालू ने कहा कि संकट की घड़ी में जो भाग जाए वह सच्चा मित्र नहीं होता